सादर प्रणाम आप सभी को। यदि यह साल 2021 न होता या यूँ कहें कि बीता हुआ साल 2020 न होता तो मैं अपने वक्तव्य की शुरुआत आप सभी को नए साल में खुशियों की शुभकामनाओं या बधाइयों के साथ करता। किंतु चूँकि बीता हुआ साल 2020 है तो 2020 ने हम सभी को कहीं और शिद्दत से यह महसूस करने का मौका दिया कि शुभकामनाएँ कितनी नाजुक और कमज़ोर होती हैं। How fragile and delicate the wishes are जबकि इसके उलट समय कितना नियत और अटल है। सिर्फ़ इसलिए कि मनुष्य ने या मानवीय सभ्यताओं ने अपनी सहूलियत के लिए काल के विभाजन की अवधारणा की रचना की, समय अपनी इकाई अर्थात किसी क्षण या किसी पल के सिरों पर जरा भी अधिक या कम वज़न नहीं रखेगा, अर्थात हर घड़ी उसी गुरुत्व के साथ इस तथाकथित नए साल में भी गुजरेगी। इसलिए मैं आपको खुशियों या तथाकथित बधाइयों की बजाय उम्मीदों के नए साल या उम्मीदों के नए दशक की कामना आपके लिए करता हूँ। एक स्वस्थ संघर्ष के नए साल या नए दशक की कामना करता हूँ। काल की गति का बिंदु पथ हम में से किसी को ज्ञात नहीं है। वह चक्रीय है या रैखिक। क्वांटम फिजिक्स के तमाम वैज्ञानिक आज भी टाइम स्पेस के तमाम सवालों से जूझते हैं और समय को समझने की कोशिश करते हैं। इसलिए समय के विभाजन की अवधारणा से समय की गति पर या वह किस प्रकार से नए आयोजनों या घटनाओं को आमंत्रित करेगा, इस पर बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसके बाद मैं परिचय पर आता हूँ। तो अगर मैं अपना औपचारिक परिचय दूँ तो मेरा नाम प्रांजल और मैं बेंगलोर में एक सॉफ्टवेयर कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में कार्यरत हूँ। और इसके अतिरिक्त जो भी मेरा परिचय है, मेरी कविताएँ ही मेरा बेहतर परिचय देंगी। जहाँ तक लाइव का सवाल है, इस लाइव का शीर्षक कविता एवं संवाद था। जो पोस्टर में संवाद की बात थी, वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी फ्लॉट थी, इसलिए कि संवाद एक तरफा नहीं होता। और तकनीक की जो विवशता है यहाँ पर फेसबुक लाइव की जो सीमा है, उसके कारण यह कहीं ना कहीं एक तरफा संवाद बन गया जहाँ मैं बोल रहा हूँ और मैं अपनी ऑडियंस या अपने श्रोताओं को देख भी नहीं पा रहा हूँ।
यह कहीं ना कहीं इस बात का प्रमाण है कि तकनीक की प्राथमिकता जीवन को सुविधाजनक या फिर विलासितापूर्ण बनाना बनाने की है। उसकी प्रतिबद्धता समाज को अधिक लोकतांत्रिक बनाने की नहीं है। हाँ, लोकतांत्रिक मूल्य उसका बाई प्रोडक्ट सह उत्पाद हो सकते हैं। वक्ता और श्रोता के बीच इस लाइव में कहीं ना कहीं एक वैक्यूम है। इसी प्रकार तकनीक या प्रौद्योगिकी ने कई जैविक अनुभवों को यांत्रिक भावबोध से रिप्लेस किया है। कई चीज़ों का अवमूल्यन या पतन भी किया है। उदाहरण के लिए चिट्ठियाँ जिस तरह से हमारे समाज से आज पूरी तरह गायब हो गई हैं, मैसेजिंग का ज़माना है, टेक्सटिंग का ज़माना है। इसी प्रकार कई अन्य चीज़ों का भी अवमूल्यन या ह्रास हुआ है। हमारा समय पतन के ऐसे ही कई उदाहरणों से पटा पड़ा है। चाहे वह निर्माणाधीन पुलों या इमारतों का गिर जाना हो या फिर सामाजिक या राजनीतिक मूल्यों का गिर जाना, या यूँ कहें कि निर्माणाधीन पुलों या इमारतों का गिर जाना कहीं ना कहीं सामाजिक या राजनीतिक मूल्यों के पतन का ही एक प्रतिनिधि रूपक है। इसी विषय पर मैं अपनी पहली कविता प्रारंभ करता हूँ, जिसका शीर्षक है गिरना एक पुल का। हमारे समय की देह पर सबसे गहरे रंग में, सबसे गाढ़े अक्षरों में लिखा है पतन, जहाँ सारी चीजें अपना गुरुत्व खोकर गिरती जा रही हैं, जहाँ गिरना इतना सामान्य है कि गिर जाना अखबार के पिछले पांव में लगी धूल से ज्यादा कुछ भी नहीं, और गिरने के उच्चारण से अधिक सामान्य है गिर जाना। यूँ ही नहीं गिर जाता कोई भी ढांचा, पहले गिरते हैं लोग अपनी संवेदनाओं से, अपने ईमान से, सच से। पहले गिरता है आदमी अपने आदमी होने से, और फिर गिर जाती है एक सभ्यता। एक बड़े से शहर के बीचों बीच गिर पड़ा है एक पुल, नहीं सदियों पुराना नहीं, बिल्कुल जवान। और फौलाद ने देखा कि उसके सभी उपमेय दुनिया से कूच कर चुके हैं। यह गिरा हुआ पुल आदमी के कद में गिरावट की तस्दीक करता है। वह समय जहाँ नालियों की मरम्मत का श्रेय शिलालेखों की देह को रंगीन कर देता है, वहाँ पुल का गिरना इतना सामान्य है कि उस गिरने के प्रति किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं होती। अभी हमें कई और पुलों को गिरते हुए देखना है, ढहते देखना है कई और ढांचों को, जब तक ढह नहीं जाता हमारी मध्यवर्गीय मानसिकता का ढांचा, जब तक ढह नहीं जाता हमारी मध्यवर्गीय मानसिकता का ढांचा। यह सच है कि हमारी मध्यवर्गीय मानसिकता का ढांचा भी इतनी आसानी से नहीं गिरने वाला है, लेकिन पुलों या निर्माणाधीन इमारतों का गिरना राजनीतिक सत्ताधीशों के कद में गिरावट का ही प्रतिफलन है। सत्ता का चरित्र सामान्यतः एक जैसा ही होता है। सत्ता का चरित्र अर्थात किसी पार्टी का चरित्र नहीं, सत्ता का एक सनातन चरित्र है। और विडंबना यह है कि सत्ताधीश तो बदल जाते हैं, परंतु व्यवस्था नहीं बदलती है। सत्ता अक्सर लोकतांत्रिक मूल्यों से स्वयं के लिए खतरा महसूस करती है। गोरख गोरखनाथ पांडे ने एक कविता में लिखा भी था कि वे डरते हैं इस बात से कि कहीं लोग उनसे डरना न बंद कर दें। लोकतंत्र जब सत्ता निरंकुश होती है और मध्यवर्गीय मानसिकता हावी होती है तो लोकतंत्र भीड़ तंत्र में पर्यवसित हो जाता है। इसी विषय के इर्द गिर्द मेरी अगली कविता है जिसका शीर्षक है टूटता तिलिस्म। संवादों के दौरान अक्सर अधूरे रह जाते हैं कुछ प्रश्न कि प्रश्नों का अधूरा रह जाना कितना ज़रूरी है एक नया संवाद गढ़ने के लिए। किंतु देखो कि किस तरह प्रश्नों का प्रश्नवाचक मिटा दिया गया है चुपके से, मानो प्रश्न नहीं, सविनय अनुरोध हूँ। सोचता हूँ कि इतिहास के प्रश्नों के सामने किस भूमिका में खड़े होंगे ये लोग, जिनके मुँह से गायब है जीभ। असहमतियों के उपसर्गों को पन्ने से पोंछ देने को बेचैन है सत्ता, कि सड़कों पर कुचली पड़ी है वह आवाज़ जिसकी लय भीड़ से मिल नहीं पाई। जय किसान बोलो कि राजधानियों में लहू से सींच दी जाती है किसानों की देह की फ़सल। बोलो जय जवान कि सीमा पर मरते सैनिकों की देह से गायब हैं चेहरे। पाँच सालों से सोई सत्ता की ममता अचानक जागती है चुनावों के सिरहाने। आह, कितना क्रूर स्वांग कि रोटी का प्रश्न धीरे धीरे तब्दील होने लगता है श्मशान की राख में। जाकर सत्ता की स्वर्ण लंका को सूचित कर दो कि वे जो चिंगारियों की गंध में सोते हैं, अंधेरा सोखती उनकी तीसरी आँख नींद से उठने को है। यही उम्मीद करते हैं कि अंधेरे सोखती आँखें नींद से जाग उठें। खैर, हम बात सत्ता की कर रहे थे और सत्ता का अर्थ केवल राजनीतिक सत्ता नहीं है, किंतु यदि बात राजनीतिक सत्ता की की जाए तो हमारे देश में इस राजनीतिक सत्ता का सबसे बड़ा केंद्र दिल्ली है। दिल्ली न सिर्फ़ राजनीतिक सत्ता का केंद्र है, बल्कि लोकतंत्र के चौथे खंभे का घर भी है, या यूँ कहें कि फार्म हाउस है, क्योंकि घर तो तब होता जब वहाँ दायित्व बोध के साथ आज के मीडिया कर्मी उपस्थित होते, परंतु न्यूज़ रूम तो कहीं ना कहीं एक पिकनिक स्पॉट में कन्वर्ट हो गए हैं। ग्राउंड ज़ीरो रिपोर्टिंग तो बीते जमाने की बात हो चुकी है। न्यूज़ रूम के एयर कंडीशन माहौल से बाहर निकलने की फुर्सत अब मीडिया कर्मियों को शायद नहीं रही। दिल्ली कहीं ना कहीं अब एक गैस चैम्बर में भी तब्दील हो गया है और ये वही दिल्ली है जो कहीं ना कहीं हिंदी की साहित्यिक सत्ता का भी केंद्र है। इसी दिल्ली के ऊपर अगली कविता, जिसका शीर्षक भी दिल्ली ही है। देखो धुंध की अभेद्य चादर में लिपटी हुई ये दिल्ली है, भारतवर्ष की राजधानी। राजपथ बनाम जनपथ के संघर्षों के इतिहास जिसके चेहरे पर दर्ज हैं। शताब्दियों के खंडहर पर उगा नामचीन शहर, खांडवप्रस्थ का बुढ़ापा और इंद्रप्रस्थ की जवानी साधे, स्वर्ण की नोक पर टिका, सपनों की रंगीनियों में जीता यह शहर, छवियों को बनाता बिगाड़ता यह शहर और छवियों के नीचे धस जाता है सत्य। जिस प्रकार मीडिया संस्थान आज छवि निर्माता की भूमिका में आ गए हैं, छवियों के नीचे धस जाता है सत्य। अनवरत दौड़ता भागता ये शहर अपने पांवों से बहते लहू से भी अनजान है। इस शहर में भारत का एलीट क्लास और मजदूर एक साथ सोता है। साम्य का यह कैसा अनगढ़ समीकरण है जिस पर समय भी रोता है। जहाँ कार्बन और सल्फर ने गुप्त संधि की है मौसम के खिलाफ। चंद रोज पहले सुनी मैंने खुद के पैदा किए विचारों के मलबे में दिल्ली के धंस जाने की खबर। कई बार सोचता हूँ कि दिल्ली शहर नहीं, खुद को दोहराता हुआ एक पैटर्न है और हर इंसान का चेहरा सूचनाओं का एक लिफाफा भर। उपभोक्तावाद के इस समय में इंसानी चेहरे सूचनाओं का लिफाफा बनकर ही रह गए हैं। खैर, कई बार आ, मेरे दिमाग में एक प्रश्न आता है कि मैं कविताएँ क्यों लिखता हूँ। मैं कविताएँ इसलिए लिखता हूँ क्योंकि मेरी कविताएँ मुझे अपनी अभिव्यक्ति का एक ऐसा जरिया, एक ऐसा माध्यम देती हैं जो इस धरती पर आज तक किसी भी अन्य व्यक्ति के अभिव्यक्ति की शैली से पूरी तरह से या किस कुछ अर्थों में तो कम से कम अलग है ही। वह मुझे मेरा अपना मौलिक और नया मुहावरा, मेरी अभिव्यक्ति की नई शैली विकसित करने का अवसर देती है। मैं धूमिल के शब्दों में कहूँ तो कविता शब्दों में आदमी होने की तमीज़ है। मैं उसी तमीज़ को बरतने की कोशिश करता हूँ, उसी तमीज़ को सीखने की कोशिश करता हूँ। और हिंदी की दुनिया में एक कवि के रूप में मेरा पदार्पण हुए चूंकि बहुत अधिक समय हुआ नहीं है, तो मैं जो अगली कविता पढ़ रहा हूँ एक नए कवि के तौर पर कविता से ही मेरा संवाद है।
ऐसा समय जहाँ मनुष्य की आकांक्षाओं के पांव बढ़ते ही जा रहे हैं स्वर्ग की ओर और धंसता जा रहा है उसका शीश पाताल में। कई ईसा मसीह सलीब पर टंगे मुस्कुराते हैं अपने रक्त बिंदुओं में। जनपथ लाल है धरती पुत्रों के पांव से बहती नदी से। इस समय में कविता की भूमिका क्या है? कविता जो मुझ तक आती है आत्मा की लय में उच्छ्वास की माला सी। कविता जो स्वर है असाध्य वीणा का, हृत के हिमगिरी प्रांतर से निकल निकल पथरीली घाटी की विशाल भुजाओं से वह मैदानों में फैलती अंतः भागीरथी सी। किंतु तपते विरोध के क्षणिक उत्साह में खींचे हाथों में वीणा के तार टूट रहे हैं कि नहीं सद पाता एक अदद महानाद। महानाद क्या, स्वर का एक हिस्सा तक नहीं। प्रत्यास्थता की सीमा, प्रत्यास्थता यानी कि इलास्टिसिटी, प्रत्यास्थता की सीमा के पार खींच देने पर कविताएँ नहीं लौट पाती हैं स्वदेश। एक की रिक्तता को दूसरी से नहीं भरा जा सकता, क्योंकि जीवन और जगत में समानार्थी जैसा कुछ भी नहीं होता। एक ही कविता है जो रची जा रही है अनगिनत हाथों में, कि परंपरा को महज दो, चार या छह हाथ नहीं रोक सकते वर्तमान की भूमि में। कविता जो जीवन का संघर्ष भी है और जगत का सत्य भी, कविता की आंखों में कोयला नहीं जल सकता, उससे भट्टी का काम नहीं लिया जा सकता, उसकी नाभिनाल के रक्त से नारे नहीं लिखे जा सकते। वह लाठी या बंदूक नहीं है, मनोरंजन का सस्ता साधन तो बिल्कुल नहीं। कविता में खेत, कविता ने खेतों में अनाज नहीं उगाए, सीमाओं पर युद्ध नहीं लड़े, किंतु उसने साक्षी भाव से अनाज का उगना भी देखा है और युद्धों के लिए प्रस्थान करती सेनाओं के पदचाप की प्रलय ध्वनि भी सुनी है। पुलों के निर्माण के निर्णय में उसकी कोई स्पष्ट भूमिका नहीं रही, किंतु उसने गिलहरी की ही तरह अपनी पीठ और पूंछ भर रेत पुलों की देह में पूरी तन्मयता से भरी है। और इसीलिए समय की तीन रेखाएं, भूत, भविष्य और वर्तमान, इसीलिए समय की तीन रेखाएं भूत, वर्तमान और भविष्य की प्रतिनिधि बन उसकी पीठ पर अंकित हैं। मैं खोज रहा हूं ऐसी ही कविता प्रिय, कविता जो कभी मुझे नवजात सी नाजुक दिखी, जिसे हाथ में आहिस्ता से उठाते हुए भी डरता रहा मैं, तो कभी इतनी बड़ी लगी कि मेरे हाथ छोटे पड़ गए उसे थामने के लिए। मैंने जाना कि सर्जना की आंखें ब्रह्मा की बूढ़ी पलकों को पहचानती हैं।
सर्जना की आँखें ब्रह्मा की बूढ़ी पलकों को पहचानती हैं अनादिकाल से। मैं एक दिन महाप्राण कविता लेकर लौटूँगा तुम्हारे दरवाजे पर, तुम पूछोगी, द्वारे कह तिष्ठति। मैं अस्ति कश्चित वाग विशेष कहने का दुस्साहस करने की बजाय पुकार लूँगा तुम्हें किसी पुराने पहचाने संबोधन से। किंतु तब तक मेरी प्रतीक्षा करोगी कि तुम्हारी प्रतीक्षाओं का आभारी रहूँगा उम्र भर। अपने प्रेम की थाली में मेरी प्रतीक्षा का अक्षत सिंदूर सजाए बैठी रहोगी आजीवन तुम। तुम्हारी स्वीकारोक्ति या इनकार से निरपेक्ष तुम्हारा आभारी रहूँगा मैं। यह एक नए कवि का उसकी कविता से संवाद था, एक भाषा के व्यक्ति का भाषा के एक रचनात्मक स्वरूप से संवाद। और भाषा की बात है तो हमारे हिंदी का समाज, जो सामान्यतः समाज में वैचारिक वैविध्य और सहिष्णुता की बात करता है, कई बार अपने आप में भी असंतुलित और असहिष्णु दिखाई देता है। गोया छंद और मसलन छंद और भाषिक सौंदर्य के प्रति उसका कठोर अस्वीकार हो, या फिर सेलेक्टिव संवेदना या फिर पॉलिटिकल करेक्टनेस जिसने हिंदी साहित्य के आंतरिक लोकतंत्र को काफी क्षति पहुंचाई। व्हाट अबाउटरी के नाम पर वाजिब सवालों को भी खारिज कर देना सही नहीं है। व्हाट अबाउटरी उस प्रवृत्ति को कहते हैं जहाँ लोग कि आप किसी भी मुद्दे पर बात करें, किसी भी चीज पर सवाल करें, तो वे पूछते हैं कि आप तब कहाँ थे जब यह हुआ, what about that situation, what about this situation, तो इसको व्हाट अबाउटरी कहते हैं। ऐसे लोगों का कोई ऐसा इंटेंशन नहीं होता कि वे वाकई में उन सवालों के प्रति संजीदा हैं जो वे आपसे पलट कर पूछ रहे हैं, बल्कि उनके, उनको तकलीफ इस बात से है कि आप किसी मुद्दे पर सवाल पूछ रहे हैं। किंतु कई बार वाजिब प्रश्नों को भी व्हाट अबाउटरी के नाम पर खारिज कर दिया जाता है और हिंदी साहित्य ने सामूहिक रूप से ऐसी कुछ गलतियाँ की हैं। मसलन कश्मीरी ब्राह्मणों का विस्थापन, जिस पर हिंदी साहित्य ने सामूहिक रूप से लगभग चुप्पी ओढ़े रखी। इस तरह की गलतियाँ हिंदी के समाज से हुई हैं और यह समय है कि हिंदी का समाज इन गलतियों को स्वीकार करे, इन प्रश्नों का सामना करे, इन प्रश्नों से आँख चुराने की बजाय। कुछ दिनों पहले मैंने राहुल पंडिता की एक किताब पढ़ी थी, और मून हैज ब्लड क्लॉट्स। उसी किताब को पढ़ने के बाद मैंने बहुत नज़दीक से जो 1990 का कश्मीरी पंडितों का विस्थापन था उसको देखा और जाना, और राहुल पंडिता जो उस किताब के लेखक थे वे स्वयं भी एक भुक्तभोगी थे, वे स्वयं भी एक कश्मीरी ब्राह्मण हैं जिन्होंने 1990 में जिनका परिवार कश्मीर से विस्थापित हुआ और उन्होंने उस दर्द को स्वयं में भोगा है। और उस किताब को पढ़ने के बाद ही यह कविता कहीं न कहीं मुझ तक आई जिसका शीर्षक है वे पंडित थे।
वे कल्हड़ की परंपरा में पैदा हुए थे। वे बिल्हड़ की परंपरा में पैदा हुए थे। राज तरंगिणी और कथा सरित सागर उनके इतिहास के दरवाजे थे। वे कलम की परंपरा में जन्मे थे, लिहाजा वे सरकलम नहीं कर सकते थे। वे पंडित थे, वे कश्मीरी पंडित थे। वे उन्हीं रास्तों से अपनी जान बचाकर आए जिन रास्तों से उनके पुरखे दाखिल हुए थे कश्मीर में। वे पंडित थे। वह जनवरी नब्बे की एक रात थी और वे पंडित थे। वे उन्हीं घरों को छोड़ आए जिनकी नींव में खप गई थी उनकी ज़िंदगी भर की कमाई, जहाँ संचित था जीवन का संगीत। उन्हें छोड़ने पड़े वे बगीचे जिनमें उनके रोपे हुए सेब के पेड़ थे। वे निकल गए घाटी से क्योंकि वे पंडित थे। पंडित थे इसलिए अल्पसंख्यक थे। वे पंडित थे। उनमें से कई लोग तीस सालों से पड़े हुए हैं अपने ही देश में शरणार्थी की तरह और एक भी हत्यारे को आज तक सजा न हुई। उनके दोस्तों यारों ने उन्हें खूब समझाया, चले जाओ हिंदुस्तान। वे बोले कि हिंदुस्तान में ही तो हैं, यह घर है उनका, मिट्टी है उनकी। घर की अदद गोद के लिए वे सुन लेते थे गालियाँ, सह लेते थे फब्तियाँ। वे काफिर कहलाकर भी जीना स्वीकार कर लेते थे। झपटती हिंसा वाली नजरों के सामने आते ही वे अपना तिलक टीका उतार लेते थे। वे हिट लिस्ट में अपना नाम देखकर भी अड़े रहे। उन्हें लगा ही नहीं कि झपटती हुई यह हिंसा बदल जाएगी जनवरी नब्बे की एक रात में, जहाँ खींच ली जाएँगी उनकी औरतें, खरोंच दिए जाएँगे उनके गुप्तांग, सिर्फ इसलिए कि वे पंडित हैं। उनके आंसुओं का कोई मोल नहीं था बाजार में, उनकी पीड़ा का कोई शीर्षक नहीं था, उनके शब्दों से अलग हो गई शिरोरेखाओं के लिए कोई आँगन न था। पीछे छूट गई किताबों की अलमारियाँ सुपुर्द कर दी गईं आग के हवाले। भाषा जलती रही, शब्द उड़ते रहे धुएँ के साहचर्य में, जो बच गई तो सवा रुपए किलो के हिसाब से बिक गई रद्दी में। कि विस्थापित कौम की संस्कृति और इतिहास रद्दी से ज्यादा क्या औकात रखती थी बारूद की घाटी में। कोई भूल कर जो लौटा अगर अपने मोहल्ले तक तो पहचान न सका अपनी बस्ती का बदला हुआ भूगोल। कि झेलम में काफी रक्त बह चुका था, जो पीछे छूटा था उसे पोंछ दिया गया कि धरती की हथेली पर कोई रेखा न रह जाए अतीत की। हथिया लिए गए वे घर जो सलामत रह गए थे ताकि घर वापसी का कोई रास्ता न रहे।
वे अफगानों को सह गए, आज़ादी की भोर में कबीलाई हमलावरों को भी सह गए, सबको सह सह कर वे ज़िंदा बचे रहे बार बार टूटते घरों को वे फिर खड़ा कर ले गए। इंसान सिर पर छत तलाशता है और पैरों के तले ज़मीन जब दोनों छिन जाते हैं तो आधे आलू से भी पालना पड़ता है पेट। भूख के तराजू पर कटा हुआ आधा आलू तौलना भी वे सीख गए। कोई उनकी बात नहीं करता अब, क्योंकि चलन से बाहर है यह विमर्श। किसी की छाती में नहीं उतरता है दूध उनकी पीड़ा देखकर। इतिहास की किताब में उनका नाम कोने पर जंग लगी आलपिन जितनी जगह घेरती है। किंतु लौट सकने की आकांक्षाएँ डूब गईं बारूद की आवाज़ में, आवाज़ें जो उठती थीं घाटी की गोद से और हवाओं की देह पर सवार वर्तुलाकार बिंदु पथ बनाते हुए हिंदुस्तान की परिक्रमा कर लौट जाती थीं वापस घाटी की ही गोद में। अंततः न्याय की खंडित प्रतिमा को उन्होंने बंद कर दिया संदूक में और उसी संदूक में बंद कर दी आंसुओं से भीगी अपनी स्मृतियों की सालों पुरानी धूल सनी पोटली। वे पंडित थे। 1990 का यह जो विस्थापन था, भारत की पंथ निरपेक्ष छवि पर कहीं न कहीं सबसे बड़े धब्बों में से एक है। किसी भी तरह के सांप्रदायिक दंगे, सांप्रदायिक उन्माद एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र की नींव को कमज़ोर करते हैं और ये पूरी तरह से अस्वीकार्य होने चाहिए। काश मैं यह कह पाता कि हमारे देश में इस तरह के, इस तरह की घटनाओं, दुर्घटनाओं के लिए ज़ीरो टॉलरेंस की नीति है। परंतु यहाँ तो स्थिति यह है कि कई सांप्रदायिक दंगे प्रायोजित होते हैं। अंत में मैं अपनी एक कविता पढ़नी चाहूँगा जो मेरी पहली प्रकाशित कविता थी, जो मैंने ग्यारहवीं कक्षा में लिखी थी और जो जनवरी 2015 में वागर्थ में प्रकाशित हुई थी। कविता का शीर्षक है रोशनी की परछाइयाँ। रुई सा दिन उड़ चुका था। कैनवास से आँच की मध्यम नदी भी गुजर चुकी थी और कंबल सी रात आ लदी थी। यह ऐसे ही जाड़ों के दिनों का एक दृश्य है। कैनवास से आँच की मध्यम नदी भी गुजर चुकी थी और कंबल सी रात आ लदी थी। शहर के शोर से पृथक घुप अंधेरे के बीच हल्की रोशनी के टापू पर बैठा हुआ एक बूढ़ा अलाव तापता हुआ।
जहाँ आँच में पिघल रही हैं स्मृतियाँ मोम सी, या अतीत भाप बनकर उड़ रहा है, एक एक कर विरक्त मन से बूढ़ा जलाता है अपनी उपलब्धियों के दस्तावेज़। बाहर पसरे हुए शून्य के बीच उसके भीतर चीखता है एक सन्नाटा। वह देखता है संस्कृतियों के सेतुबंध चरमराते हुए। अपनी जड़ों से दरकता जा रहा है एक पेड़ जिसे रोपा था कई हाथों ने मिलकर। कुछ दूर पड़ी है एक लाश जिस पर मंडरा रहे हैं गिद्ध। रोशनी की पगडंडियाँ अचानक गिर जाती हैं अंधेरे की किसी गहरी खाई में। वह देखता है सीली हुई दीवार पर पीठ की रगड़ से ज़िंदगी की चिंगारियाँ पैदा करने वाले भूख के प्रहरियों की लाल नाक। गर्म होने लगा है उसका माथा। गर्म होने लगा है उसका माथा। अलाव के काले धुएँ में उतर आई है वक्त की परछाई। अभ्र के आलिंगनों में डूबा हुआ चाँद बेहद खूबसूरत है, पर बेदाग नहीं। किंतु ज़िंदगी के इस पड़ाव पर वह विवश है। वह केवल देख सकता है या फिर मूंद सकता है आँखें उस नई सुबह में खोलने के लिए जहाँ कोई रफूगर उधड़े हुए समय को रफू कर सके और आसमान सारी धरती पर फैल जाए। मैं इसी पॉजिटिव नोट के साथ अपने वक्तव्य को समाप्त करूँगा कि कोई रफूगर इस उधड़े हुए समय को रफू कर सके और आसमान कुछ तिजोरियों में कैद न रहे, बल्कि सारी धरती पर फैल जाए, सबके हिस्से में आसमान आए। और अंत में फिर से एक बार मैं आप सभी को सार्थक और यथासंभव आप उन संघर्षों में विजयी हों, ऐसे संघर्षों और उम्मीद और बेहतरी की कामना के साथ एक बेहतरी की कामना के साथ एक नए दशक के किनारों पर छोड़ जाता हूँ। आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।